हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है क्वालिटी एजुकेशन के अपने इस प्लेटफॉर्म पर। मैं जानता हूं आप सभी कैंडिडेट्स इस वीडियो का इंतज़ार कर रहे थे कि कब मैं एनालिसिस लेकर आऊं और आप अपना पेपर का इसमें मिलान करें, है ना। आजकल एक सटीक एनालिसिस के लिए आप सभी मेरे वीडियो का इंतज़ार करते हैं और अब तक मैंने जो भी वीडियो बनाए उनमें से मैक्सिमम, मैं सभी का नहीं कहूँगा लेकिन मैक्सिमम बिल्कुल सटीक एनालिसिस था और जैसा रिजल्ट आया बाद में वही रिजल्ट रहा जैसा मैंने एनालिसिस बताया, ठीक है। तो आज भी पटवार पेपर का हम चारों पेपर का एनालिसिस करते हैं। देखो सटीक एनालिसिस ये किस तरह से आ रहा है, थोड़ा सा मेरा अनुभव, बाकी बहुत सारे कैंडिडेट्स मुझसे जुड़े हैं। आज कल और आज में मुझे बहुत सारे कैंडिडेट्स का कॉल आया और बहुत सारे कैंडिडेट से मेरी बात हुई। ऐसे बहुत सारे जो अपनी टेस्ट सीरीज के टॉपर्स कैंडिडेट्स है डायरेक्ट मुझसे जुड़े हुए भी हैं, उन सबसे मैंने बात करी। उन सबके बाद, उन सबसे बात करने के बाद ये एनालिसिस तैयार हो रहा। तो ऐसा नहीं सोचना कि सिर्फ मैं अपने आप से ही एनालिसिस कर रहा हूँ, मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स का बात करके फिर एनालिसिस है। यानी एक तरह से जो एग्जिट पोल होता है ना चुनाव से पहले, जब बहुत सारे लोगों से बात करके फिर लिया जाता, तो उस तरह से। हालांकि ये सारा मैं फिर भी कह रहा हूँ ये एक अनुमानित है, फाइनल तो रिजल्ट आने के बाद, आप इसको बिल्कुल फाइनल नहीं मानेंगे यही फाइनल रहेगा, ऐसा कुछ नहीं है। मैं अधीनस्थ बोर्ड में बैठा नहीं हूँ तो फाइनल तो अभी कुछ नहीं कह सकता, अधीनस्थ बोर्ड वाले भी तभी कहेंगे जब रिजल्ट आएगा, ठीक है। फिर भी एक मोटा मोटा एक एनालिसिस मैं आपको जरूर दूंगा, जो सभी स्टूडेंट से बात हुई उनका क्या एनालिसिस रहा। तीन मुख्य सवालों पर बात करेंगे जो आपके मन में आ रहे हैं। बहुत सारे साथी लगातार लिख रहे हैं कि मेरे इतने नंबर बन रहे हैं, आ, मेरा हो जाएगा या नहीं हो जाएगा। बहुत सारे साथियों का मैंने पर्सनल रिप्लाई भी किया है यूट्यूब पर कमेंट के माध्यम से, लेकिन सभी का रिप्लाई करना पॉसिबल नहीं होता। अब मैं यहाँ पर बता रहा हूँ, एक बार आप यहाँ से मैच ज़रूर कर लेना। तो अनुमानित कट ऑफ कितनी रह सकती है इस पर हम बात करेंगे। एक जो आ रहा है कि चारों पेपर जो चार पारी में हो गया, ठीक है, तो कौन सा पेपर जो ज़्यादा कठिन था या आसान था या एक जैसा लेवल रहा, एक तो इस पर बात करेंगे। क्या जो भी बहुत सारे साथियों से मेरी बात हुई उनका अनुमान क्या रहा उस पर बात करेंगे। और दूसरा कौन सा सब्जेक्ट था जिसने आपको परेशान किया, कठिन रहा या फिर आसान रहा, इस पर भी थोड़ी सी बात करेंगे। तीन बातें हैं, इस पर बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले ये आ रहा है कि चार पेपर, चार में हुआ, तेईस और चौबीस दो दो पारी में हुआ, कौन सा पेपर ज़्यादा कठिन या आसान। देखो जब तेईस अक्टूबर का पेपर हुआ, फर्स्ट पारी का पेपर देखा, सेकंड पारी का पेपर देखा, लगा कि पेपर थोड़ा सा आसान आया, चौबीस को थोड़ा सा कठिन हो सकता है, ऐसा हो सकता है। लेकिन क्योंकि एसआई के एग्जाम में आपने देखा होगा तेरह तारीख का थोड़ा ईजी रहा, चौदह तारीख वाले सभी विद्यार्थी कह रहे कि उनका पेपर थोड़ा कठिन आया। पटवार में ऐसा बहुत ज़्यादा अंतर नहीं था, चारों पेपर लगभग लगभग एक जैसे लेवल के थे। अब उनमें से थोड़ा सा एज उनको मिला जिनका चौबीस अक्टूबर को था। रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि पेपर में आप अगर देखेंगे तो चारों पेपर में लगभग पैटर्न समान था। जिस तरह के सवाल इसमें पूछे जा रहे हैं उसमें भी दूसरे दिन में, दूसरी पारी में भी, तीसरी चौथी पारी में भी पैटर्न यहाँ पर समान रहा, पैटर्न में कोई भी अंतर नहीं आया। तो एक तो ये फायदा हुआ जिनका बाद में एग्जाम हुआ कि उनको पैटर्न का थोड़ा सा आइडिया लगा कि यहाँ यहाँ से सवाल पूछ रहे हैं। और बाद में गणित में भी आप देखेंगे, दूसरे रीजनिंग में आप देख लीजिए, rajasthan जी के लगभग लगभग उसी पैटर्न पर सवाल पूछे जा रहे हैं। तो एक तो पैटर्न का फायदा हुआ है थोड़ा सा, इसको बात को मानना पड़ेगा। दूसरा, जिन भी साथियों से बात हुई मैक्सिमम कैंडिडेट इस बात को थोड़ा सा मान रहे हैं कि जो लास्ट फोर्थ पारी का पेपर हुआ, फोर्थ पारी, वो पेपर बाकी पेपर की तुलना में थोड़ा सा आसान रहा। क्यों रहा? उसमें जो एक सब्जेक्ट जो अंतर डाल रहा वो इंग्लिश का। थर्ड पारी में आप देखेंगे तो इंग्लिश का पैसेज अपना आप में बहुत बड़ा है, उसको सोल्व करना बड़ा कठिन काम हो गया। फर्स्ट पारी सेकंड पारी में भी तुलनात्मक रूप से देखें तो फोर्थ पेपर से थोड़ा सा इंग्लिश आसान मान रहे हैं बहुत सारे कैंडिडेट्स। तो एक एक अनुमान आ रहा है, लेकिन हालांकि इसमें भी जो अंतर बताया जा रहा है ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा अंतर है कि 20 30 40 का अंतर है, ऐसा नहीं है। लगभग पैटर्न समान रहा है, पैटर्न ज़रूर का उसका फ़ायदा मिल सकता है। बाकी सवालों का अगर हम लेवल देखें तो उसमें बहुत ज़्यादा अंतर नहीं। हाँ, पाँच सात नंबर का फ़र्क पड़ सकता है, पाँच सात नंबर से हालांकि बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। अगर हम टॉपर से तुलना करें तो नहीं, लेकिन लास्ट में पाँच सात नंबर का बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। वो यहाँ से कुछ स्टूडेंट से जब मैंने बात की तब ऐसा एक रुझान मुझे देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब यहाँ से आपके मन में सवाल आएगा नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा। हालांकि अभी अधीनस्थ बोर्ड ने कुछ भी क्लियर नहीं किया। अब वो किस आधार पर होगा, ऐसा नोटिफिकेशन में कहीं नहीं लिखा है कि होगा और ऐसा भी कहीं नहीं लिखा कि नहीं होगा। अब जब चेयरमैन साहब से पूछा गया तो उन्होंने भी कहा रिजल्ट के बाद, रिजल्ट में अगर ऐसा लगता है कि एक पारी से मैक्सिमम कैंडिडेट्स की संख्या बहुत ज़्यादा है जो कट ऑफ को पार कर रहे हैं तो शायद उनका ऐसा हो सकता है, लेकिन अभी ऐसी स्थिति कोई क्लियर नहीं है, उसके लिए हमें थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा, ठीक है। बहुत सारे साथियों से देखो यहाँ पर हमारे, मैंने टॉपर्स का जो भी अपनी क्वालिटी एजुकेशन टेस्ट सीरीज जो आप दे रहे हो उनमें से मैंने टॉपर्स का ग्रुप बनाए, बहुत सारे साथियों से बात हुई। ऐसे भी कैंडिडेट यहाँ पर चारों ही, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक पेपर में सबसे ज़्यादा मिला, चारों पेपर में फर्स्ट पारी से जब मेरे कैंडिडेट से बात हुई ऐसे भी बहुत सारे कैंडिडेट हैं 230, 240, 245 नंबर तक भी यहाँ पर टॉपर्स कैंडिडेट्स के आ रहे हैं, ठीक है। सेकंड पारी, थर्ड पारी, फोर्थ पारी भी अब जब रुझान आ रहे हैं, मैंने बात की है तो लगभग टॉपर्स कैंडिडेट में 230, 40, 50 और 260 नंबर वन। थर्ड पारी में भी ऐसे कैंडिडेट थे, थर्ड पारी के कैंडिडेट से बात हुई, वहाँ पर भी 250, 255 और 260 वाले, घबराना नहीं है ये नंबर सुनकर, वो टॉपर्स कैंडिडेट। मैंने आपको पहले ही कहा था अपनी टेस्ट सीरीज में कि जो अपनी इस टेस्ट सीरीज में टॉप टेन में रहने वाला है वो आपको फाइनल रिजल्ट में भी टॉप टेन में दिख जाएगा। मैं इस बात को वापस से दोहरा रहा हूँ, क्वालिटी एजुकेशन की टेस्ट सीरीज से जो टॉप टेन में आया है उनका आप नाम पढ़ लेना पाँच सात टेस्ट सीरीज में, वो आपको टॉप टेन में भी कहीं ना कहीं ज़रूर मिल जाएंगे। एक बात मैंने और कही थी, मेरी बहुत सारे साथियों से बात हुई, मैं हर को टेस्ट सीरीज के बारे में जरूर पूछता हूँ। मैंने ये कहा था कि अपनी टेस्ट सीरीज में जो आपके नंबर आ रहे हैं एग्जाम में आपके ज़्यादा नंबर ही आएंगे, क्योंकि हमने टेस्ट सीरीज को कठिन बनाया। शुरू शुरू में लेकर आपने बहुत ऐसा सवाल उठाया, सर इतनी कठिन टेस्ट सीरीज को दे रही है। मेरा सिर्फ एक ही मकसद रहता है कठिन देने का, ये टेस्ट सीरीज आप कठिन दे लीजिए, जब आप एग्जाम देने जाएंगे आपको एग्जाम बहुत आसान लगेगा। बस मैं ये चाहता हूँ कि एग्जाम आपके लिए आसान हो जाए। मेरी जिन भी साथियों से बात हुई जो टॉपर्स आ रहे हैं वो सबने कहा कि सर पेपर आसान आ रहा है, लेकिन हर कोई ये नहीं कह रहा कि पेपर आसान आ रहा है। उनके लिए पेपर आसान था क्योंकि वो कठिन पेपर की इतनी प्रैक्टिस कर चुके थे कि उनके लिए वो पेपर आसान हो गया।
तो अगर आप ऐसी टेस्ट सीरीज दे रहे हैं जो आपके लिए बहुत कठिन है तो उससे घबराना नहीं है, ये इसलिए दी जाती है ताकि आपका पेपर आसान हो जाए। यहाँ अगर आप मैं ऐसा पेपर बनाऊँ 250 नंबर ला रहे हैं, 260 नंबर ला रहे हैं, और जब रियल में पेपर दे तो पता चला आप 220 210 पर अटक गए, या यहाँ 220 30 ला रहे हो वहाँ 170 80 पर अटक गए, बहुत नुकसान हो जाएगा। अगर यहाँ खूब मेहनत करने के बाद भी 270 280 170 180 आ रहा है और वहाँ पर आप 220 30 ला रहे हैं, वो होती है बात, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट कैंडिडेट थे, मिले, मुझे बहुत खुशी हुई, आपने बहुत अच्छा स्कोर किया, उसके लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। कौन सा सब्जेक्ट थोड़ा कठिन या आसान रहा? तो सभी कैंडिडेट्स का एक बात कॉमन आ रही है और मैक्सिमम ये rajasthan में है भी सही, मैक्सिमम कैंडिडेट की इंग्लिश थोड़ी सी वीक है। इंग्लिश से सभी परेशान रहे। मेरी ऐसे ऐसे कैंडिडेट्स भी बात हुई, नंबर आ रहे 230 240, उन्होंने यहाँ तक कहा कि हमने इंग्लिश को टच भी नहीं किया क्योंकि इंग्लिश की तैयारी ही नहीं की थी। वैसे तो मैं सलाह दूंगा कि कभी भी ऐसे सब्जेक्ट को पूरी तरह से छोड़कर कभी नहीं आना चाहिए कि हमने टच ही नहीं किया, है ना। पढ़कर भी जाना चाहिए और एग्जाम में कोशिश भी करनी चाहिए कि पेपर को सॉल्व करें। ऐसे कुछ एक आध कैंडिडेट्स रहे होंगे जिन्होंने इंग्लिश को टच ही नहीं किया, ऐसा नहीं होना चाहिए। इंग्लिश ऐसा कोई बहुत ज़्यादा कठिन सब्जेक्ट नहीं है, ठीक है। तो इंग्लिश में सभी की बात हो रही है कि इंग्लिश सभी के लिए थोड़ा सा टफ रहा। फोर्थ पारी में थोड़ा सा आसान इसलिए बता रहे कि पैसेज थोड़ा सा आसान रहा, बाकी इंग्लिश थोड़ा सब्जेक्ट सभी के लिए कठिन रहा। रीजनिंग में दो तीन प्रश्न थे ऐसे जो थोड़े से उलझाने वाले थे, जैसे इनपुट आउटपुट लगभग सभी के लिए थोड़ा सा मुश्किल रहा, एक दो सवाल और थे जो कठिन रहे। साइंस के एक दो प्रश्न थोड़े से कठिन रहे, बाकी ओवरऑल rajasthan जीके सभी के लिए आसान रही। इंडिया जीके वाला पार्ट भी आसान रहा, कंप्यूटर वाला पार्ट भी आसान रहा, ऐसा कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल टॉपिक नहीं रहा। जहाँ मुश्किल लगा वो एक इंग्लिश सब्जेक्ट था। मैथ्स में भी नॉर्मल कैंडिडेट्स भी लगभग लगभग सवाल कर पाए, मतलब साइंस बैकग्राउंड के नहीं है, मैथ्स बैकग्राउंड के नहीं है, फिर भी सवाल कर पाए। पर जिनकी मैथ्स बैकग्राउंड थी उन्होंने तो पेपर मैथ्स में बहुत अच्छा किया है, रीजनिंग में बहुत अच्छा किया। तो सब्जेक्ट में बहुत ज़्यादा ऐसा कुछ अंतर नहीं रहा सभी में। अब बात करते हैं जिसकी आप सबसे ज़्यादा शायद इंतजार कर रहे होंगे, अनुमानित कट ऑफ क्या रह सकती है। ये सवाल सबसे ज़्यादा आ रहा है, ये कमेंट सबसे ज़्यादा आ रहा है कि मेरे इतने नंबर बन रहे हैं, सेफ जोन है या नहीं है। ये सबसे कठिन काम होता है, इसका अंदाज़ा एक अभी कुछ नहीं हुआ, अभी तो पूरे रुझान भी नहीं आए, इसका अनुमान लगाना थोड़ा सा कठिन ज़रूर होता है। फिर भी जिनसे मेरी बात हुई, जिनकी बहुत अच्छी तैयारी थी, जो थोड़ा सा इस तरह का अंदाज़ लगा सकते हैं, काफ़ी कैंडिडेट से बात करने के बाद ये बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। कट ऑफ क्या रह सकती है, अब मैं जो कट ऑफ बता रहा हूँ उसमें आप वेरिएशन मैं आपको बताने वाला हूँ। कट ऑफ जो मैंने आपको पहले बताई है, लगभग काफ़ी कैंडिडेट्स ने बात करने के बाद यही जो मैंने अनुमान बताया था लगभग लगभग पेपर के लेवल को देखते हुए वही अनुमान रहने वाला है जो मैंने आपको पहले, ये वीडियो पहले आ चुका है, मैंने बता चुका हूँ, वही अनुमान रहने वाला है। अब इसमें क्या करना है, यहाँ पर आप प्लस माइनस दस नंबर का वेरिएशन भी यहाँ पर लेकर चलना है। वेरिएशन का मतलब क्या है, देखो यहाँ पर मैं श्योर नहीं कह सकता हूँ कि 200, ये तो बिल्कुल श्योर हो नहीं सकता कि 210 209 नहीं हो सकती, ये एक अनुमान है। प्लस दस का मतलब माइनस दस का मतलब 200 नंबर, जनरल मेल कैंडिडेट की बात हो रही है, ऐसे भी हो सकता है कि 200 नंबर पर भी हो जाए, तो ऐसा नहीं सोचा कि 210 से मेरे कम आ रहे तो नहीं होगा, नहीं, 200 नंबर आ रहे हैं तो भी चांस हो सकता है, और ऐसा भी हो सकता है कि कट ऑफ थोड़ी सी बढ़कर 220, क्योंकि फिक्स अनुमान लगाना इतना आसान नहीं, इतने सारे कैंडिडेट्स ने एग्जाम दिया है, कोई इतना आसान, लेकिन एक मोटा मोटा अनुमान जरूर लगाया जा सकता है। तो 210 प्लस माइनस आप 10 नंबर का वेरिएशन रख सकते हैं। जिनके 200 से 210 के बीच में आ रहे हैं तो ऐसा नहीं माने कि यहाँ से नहीं होगा, लेकिन एक यहाँ से एक स्कोर मान सकते हैं। अगर इससे नीचे आ रहा है 200 से भी नीचे तो थोड़ा सा मुश्किल होगा, मैं उसके लिए भी नहीं कहूँगा कि नहीं हो सकता है, बहुत मुश्किल होगा। 200 से नीचे जनरल मेल कैंडिडेट के लिए थोड़ा सा यहाँ पर मुश्किल है। ओबीसी के लिए मैंने बिल्कुल सेम रखी थी, ओबीसी की वैसे बहुत ज़्यादा अंतर नहीं रहता, तीन या चार नंबर का अंतर आप देखेंगे, केवल तीन या चार नंबर का अंतर आपको मिल सकता है, ज़्यादा अंतर ओबीसी में नहीं मिलता है। इसलिए मैंने यहाँ पर 210 ही रख दी, प्लस माइनस 10 का वेरिएशन तो आपको मानकर चलना ही पड़ेगा। ईडब्ल्यूएस के लिए लगभग लगभग अब यही रहता है, 10 नंबर के आसपास यहाँ पर अंतर रहता है, तो आप ये मानकर चलिए प्लस माइनस दस का। एमबीसी मेल की बात करूँ, ये मैंने सर मेल कैंडिडेट लिखे, नेक्स्ट स्लाइड में फीमेल कैंडिडेट का आने वाला है। एससी मेल कैंडिडेट का मैंने यहाँ पर वेरिएशन 175 से 80 का रखा था, यहाँ पर भी आप प्लस माइनस दस का वेरिएशन रख सकते हैं। एसटी मेल की बात करूँ तो 160 से 170 का मैंने यहाँ पर पहले आपको अनुमान दिया था, मैंने अनुमान कोई भी चेंज नहीं किया। वैसे वैसे मैंने आपको पहले कहा था कि मैं पाँच से दस नंबर का ज़्यादा का टारगेट दे रहा हूँ, आपको इतना करना है, लेकिन पेपर देखने के बाद मुझे जो लग रहा है कि यही कट ऑफ फाइनली रह सकती है, बस थोड़ा सा वेरिएशन इतना सा आ सकता है। फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो मैंने जनरल फीमेल के लिए एक सौ पचासी प्लस माइनस दस का वेरिएशन आपको लेकर चलना है। 175 तक भी आ रहे हैं तो भी आपको संभावना मानकर चलनी है, ठीक है। ऐसा नहीं कि अभी से आप बहुत निराश हो जाएं। मैं देखता हूं बहुत सारे साथियों का मैसेज आता है कि सर डिप्रेशन जैसा महसूस हो रहा है या बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है ना। सिर्फ एक एग्ज़ाम पर आप ऐसा स्ट्रेस न तो किसी को लेना चाहिए, तो अगर एग्ज़ाम सही नहीं हुआ है, अगर आप स्ट्रेस लेंगे तो मैं आपको यकीन के साथ कह सकता हूँ आप अपने दिमाग को बहुत कमज़ोर कर देंगे। ये एक नेचुरल फिनोमिना है, सबके साथ हो सकता है, लेकिन कोशिश करें कि ऐसा आपके साथ नहीं हो, है ना। ये आपके दिमाग को और ज़्यादा कमज़ोर कर देगा। जिनके बहुत कम नंबर आ रहे हैं, एक तो तैयारी नहीं कहीं कम नंबर आ रहे हैं उनको ज़्यादा चिंता नहीं होती, लेकिन बहुत सारे साथी ऐसे मैं जानता हूँ बहुत अच्छी तैयारी की, किसी कारण से पेपर बिगड़ जाता है और उनको बहुत ज़्यादा तनाव होने लगता है। फिर भी मैं कहूँगा कि ये करने के बजाय आपको आगे की तैयारी के बारे में सोचना चाहिए, आगे के प्लान के बारे में सोचना चाहिए, न कि स्ट्रेस आपको लेना चाहिए। ओबीसी फीमेल की बात करें 180 प्लस माइनस दस का वेरिएशन ज़रूर आपको ये रखना पड़ेगा। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो 170, एमबीसी फीमेल 160, एससी फीमेल 145 के आसपास, एसटी 155 के आसपास, ठीक है। ये और प्लस माइनस दस का वेरिएशन आपको रखकर चलना पड़ेगा। ये अनुमानित एक कट ऑफ हो सकती है, ठीक है। इसके बाद अगर विडो कैटेगरी की बात करें तो 60 से 70, डाइवोर्सी 120, 130, एक्स सर्विसमैन 70 80 और स्पोर्ट्स कोटे से अगर है तो 140, 150, इतना वेरिएशन आपको थोड़ा सा लेकर चलना पड़ेगा और प्लस माइनस दस का आप मान सकते हैं। बाकी ये अनुमानित जो हमने अनुमान लगाया था लगभग लगभग आप देखें लगभग लगभग उसके आसपास ही रहने वाला, बहुत ज़्यादा कोई अंतर नहीं देखेंगे कि चालीस पचास नंबर आगे चली गए या चालीस पचास नंबर पीछे गई, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला। पेपर को देखकर एक अनुमान यही लगाया जा सकता है। ऐसा नहीं होगा कि कोई कैंडिडेट है जो दो सौ नब्बे या फिर इतना पहुंच गया और लगभग लगभग बहुत सारे कैंडिडेट उसी कैटेगरी में आ रहे हैं, ऐसा नहीं होने वाला है ना। टॉपर भी बहुत ज़्यादा नंबर यहाँ पर नहीं ला पाएगा। 260 नंबर तक तो मैंने अभी स्टूडेंट से बात हो रही है उनको हो रहा है 260 270 के आसपास। उससे टॉपर में ध्यान देना, टॉपर के अगर 260 270 आ रहे हैं, अगर ऐसा होता है कि टॉपर जो है कैंडिडेट 260 270 लाता, तो इसका मतलब यह नहीं कि इसके आसपास सारी कट ऑफ रहेगी। टॉपर में और उसके बाद जैसे जैसे पीछे बढ़ते हैं यहाँ पर एक बड़ा अंतर रहता है, जैसे जैसे हम पीछे जाते तब अंतर कम होता है। एक टॉपर में फर्स्ट रैंक में और एक दसवीं रैंक में पाँच से दस नंबर का अंतर भी हो सकता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये नहीं कि अगर टॉपर 270 ला रहा तो सारे 270 से 260 में सिमट जाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। जैसे जैसे हम पीछे रैंक पे जाते जाते हैं वहाँ पर एक कम अंतर के साथ अंतराल में बहुत सारे कैंडिडेट्स आ जाते हैं। तो टॉपर्स का देखकर हमें अनुमान नहीं लगाना चाहिए। एक मैं कट ऑफ का मतलब मिनिमम मार्क्स जिस पर सिलेक्शन हो जाए उसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये था एक तरह का एनालिसिस। आप में से बहुत सारे साथियों का लगातार मुझे ये भी मैसेज मिल रहा था कि सर वीडियो ग्राम विकास अधिकारी इस पर भी बुक लिस्ट पर वीडियो बनाओ, इसकी स्ट्रेटेजी पे बनाओ, लेकिन मैं इतने टाइम तक रुका हुआ था क्योंकि सभी पटवार एग्जाम की तैयारी पर लगे हुए थे। मैं नहीं चाहता कि आप उसके बीच में ये वीडियो आए और आप उस पर थोड़ा सा ध्यान जाए, इसलिए मैंने रोका हुआ था। अब खत्म हो गया तो अब कोई चिंता वाली बात नहीं है। आप में से मैक्सिमम कैंडिडेट्स मुझे पता है कि वापस वीडियो की तैयारी पर भी लगेंगे, भले ही आपकी श्योर हो जाए, जब तक रिजल्ट नहीं आए। मैं आपको यह कहूँगा आप ये नहीं मानकर चले कि अब मेरा श्योर हो, आप आपकी तैयारी बहुत अच्छी है। तीन महीने अगर आपने तैयारी नहीं की तो वो तैयारी बहुत डाउन हो सकती है। तो तैयारी बिल्कुल भी नहीं छोड़नी है, तैयारी जारी रखनी है। क्लियर है? अपनी वीडियो की जो टेस्ट सीरीज है वो ऑलरेडी जारी हो चुकी है, वो सिर्फ प्री की नहीं है, प्री और मेंस दोनों के लिए वो काम आएगी। अभी प्री के टेस्ट जारी हो रहे हैं, जैसे प्री का एग्जाम खत्म हो जाएगा मेंस की टेस्ट सीरीज भी आपको उसी में मिल जाएगी। और एक बहुत लंबे समय से आपकी बहुत ज़्यादा डिमांड थी कि वीडियो कोर्स भी लाया जाए, सारे टीचर्स वीडियो भी अवेलेबल हो। क्वालिटी एजुकेशन में आप क्वालिटी टीचर्स को ही देखेंगे अभी तक, क्योंकि क्वालिटी टीचर्स की टीम नहीं थी, अब सारी टीम आ चुकी है। तो जो एक लंबे समय से डिमांड आ रही थी, ऐसे बहुत सारे साथी जो पूरा पूरा कोर्स पढ़ना चाहते हैं, तो बहुत जल्द आपको वीडियो कोर्स भी मिल जाएगा। मैं उसके बारे में आपको डिटेल में वापस से इन्फॉर्मेशन दे दूंगा, ठीक है। तो अब दो चार दिन में और ज़्यादा स्थिति आपको क्लियर हो जाएगी, बहुत सारी चीज़ें मिल जाएगी। जो आप बुक लिस्ट का वीडियो कह रहे हैं वो बहुत जल्दी मैं लेकर आ जाऊँगा, ठीक है। तो मिलेंगे वापस नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.